अरे Rikku chikku के पापा जल्दी आओ जल्दी आओ। अरे देखो क्या हो गया है। अरे सारा सामान बिखरा पड़ा हुआ है और ये देखो, ये खरगोश के बच्चे को किसी ने मारा है। ओहो, कितने बुरी तरह से मारा है। ओ, ये बेहोश हो गया है, देखो देखो। अरे जल्दी आओ जल्दी आओ कोई तो। अरे रे Rikku chikku तुम कहाँ पर हो? अरे मैं इन्हें ढूंढ कर लेकर आती हूँ। अरे पता नहीं क्या हो गया है। अरे जल्दी आओ कोई तो देखो। अरे Rikku chikku के पापा कैसे देखो, ये खरगोश का खून निकल रहा है। किसी ने तो खरगोश के बच्चे की जान ले ली। ओहो, अरे क्या हो गया है पता नहीं जानवरों को। अरे रे जल्दी, अरे ये क्या, यहाँ पे भी देखो। अरे ये भी सारे जानवर मार दिए गए हैं, पता नहीं किसने मारा है इनको। ओहो, खत्म हो गए ये जानवर। अरे बाप रे, ये शेर का बच्चा तो इतना डेंजर होता है, इसको कैसे मार दिया किसी ने। ओ मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। Rikku chikku के पापा आप वहां पे क्यों खड़े हो, जल्दी आओ यहाँ पे। अरे इन्हें तो क्या हो गया है पता नहीं, ऐसा लग रहा है जैसे कि इनको भी कुछ कर दिया हो, जो एक जगह से हिल ही नहीं रहे हैं। अरे रे Rikku chikku कहाँ पर हो तुम लोग, बच्चों तुम लोग कहाँ पर हो, जल्दी आओ। देखो सारे जानवरों को मार दिया है। अरे रे क्या हो गया है पता नहीं। अरे कहाँ पर है? ओहो देखो ये तो इतना भयानक जानवर है, फिर भी इसको मार दिया। मुझे तो बड़ा अजीब लग रहा है, ऐसा कौन होगा जो इतने सारे जानवरों को मार के चला जाएगा। हमारा तो कोई यहाँ पर दुश्मन नहीं है। अरे ये खरगोश का बच्चा बेचारा पानी पी रहा था, पता नहीं किसने इसको मार दिया है। अरे Rikku chikku तुम्हें पता है किसने मारा है इसे, तुमने देखा है क्या? जल्दी बताओ। अरे रे मम्मी हमें कैसे पता होगा, हमें कैसे पता होगा, हम तो रात में आराम से सो गए थे, हमें नहीं पता, हमें नहीं पता। अरे रे, अरे हमें नहीं पता है मम्मी, हमें नहीं पता है सच में। ओहो अगर पता चला ना कि तुमने कुछ किया है तो समझ जाना तुम्हारी खैर नहीं होगी आज। अरे मम्मी हम इतने भयानक जानवरों को कैसे मार सकते हैं, हम खुद इतने छोटे हैं। ओहो अभी मैं क्या करूं, किसके पास जाऊं? ये जानवरों को तो बहुत ही जोर से मारा है, जैसे कि सारे जानवरों की जान निकल गई हो, इतना खून बह रहा है। अरे रे डॉक्टर कहाँ पर है जानवरों का? अरे जल्दी आओ Rikku chikku के पापा। अरे रे इन्हें भी क्या हो गया है पता नहीं, इन्हें भी जाकर देखना पड़ेगा अभी। ओ मैं तो परेशान हो गई, मेरा मोबाइल कहाँ रह गया। हाँ हाँ सही कह रहे हैं आप, जल्दी जल्दी से जल्दी जल्दी से ओहो करना पड़ेगा इन जानवरों का बंदोबस्त, नहीं तो इन्हें कौन लेकर आएगा। अरे रे मुझे तो बड़ा ही चिंता हो रहा है, पता नहीं ये जानवरों को कैसे हो गए इनके साथ इतना बड़ा अनर्थ। ओहो मुझे तो कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है। ओहो अब क्या कर सकते हैं हम।
ओहो, मुझे तो अभी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। मैं एक काम करता हूँ, पहले जानवरों को लेके आके बिठा देता हूँ, यहाँ पे लेटाता हूँ। अरे रे, इसकी तो साँसें ही रुक गई लग रहा है। मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है आखिर ये जिंदा है या मर गया। ऐसे तो लग रहा है ये मर ही गया है, इतना सारा खून जो निकला है। अरे रे रे, कितना जानवरों को बुरी तरह से मारा है किसी ने, बहुत ही दुख की बात है। अरे रे, तुम जो भी करना है जल्दी करो, बहुत टाइम हो रहा है, बहुत टाइम हो रहा है। अरे नहीं नहीं, मैं अभी उसे उठा लेता हूँ। अरे अच्छा हुआ ये मरे नहीं है जानवर। अरे तुम्हारा कहना क्या है कि मरना चाहिए? अरे नहीं नहीं, वैसे नहीं कह रहा हूँ, ऐसे लग रहा है कि अच्छा हुआ इन्हें कोई तो गहरा काट लिया है, लेकिन ये जानवर बच चुके हैं। अच्छा हुआ, चलो हमारा काम तो आसान हो गया। ये ठीक हो जाएंगे तो इन्हें किसी के दुकान में बेच कर आ जाऊंगा या किसी घर वालों को बेच दूंगा दूसरों को। अभी ये जानवरों को रखूंगा नहीं, रखूंगा नहीं। सच में जानवरों को इतना द-, मार खाते हुए देखना और दुखी देखना मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। अरे Rikku chikku की मम्मी तुम रुको, ऐसे मैं एक एक जानवरों को उठाकर अभी जल्दी जल्दी से ऑटो में डाल देता हूँ। अरे रे, क्या हो गया आपको? अरे आप क्यों बेहोश हो गई? अरे रे रे, चलो चलो, जानवरों को अंदर डाल दिया है मैंने। अरे रे, आप क्यों गिर गए Rikku chikku की मम्मी? अरे क्या कहूँ क्या कहूँ, मुझे भी बड़ा चक्कर आ रहा है। अरे क्या हो रहा है आप दोनों को? दोनों भी चक्कर आके गिरोगे तो कैसा होगा? एक काम करें, आप साइड में खड़े हो जाए। अरे Rikku chikku के पापा आप तो उठ जाइए। ओहो, अरे मैं तो उठ ही गया, मुझे तो बड़ा टेंशन हो रहा है जानवरों का, क्या कहूँ। अरे नहीं नहीं, इन्हें ऊपर नहीं नीचे डालिए Rikku chikku के पापा, ये आराम से नीचे रहेंगे। ओ हो हो, चलो चलो, इन्हें तो ले लिया। अरे शेर के बच्चे को भी ले लो Rikku chikku के पापा, एक जानवर तीनों को ले लिया तो शेर के बच्चे को भी ले लो। हाँ हाँ, मैं लेकर देखता हूँ कि ये जिंदा है या नहीं। ओहो, इसकी साँसें तो अटक गई है या खत्म हो गया? मुझे तो लग रहा है ये खत्म हो चुका है। अरे रे रे, इसे भी उठा लेता हूँ मैं। अरे रे, मुझे तो लग रहा है जानवर बचेंगे नहीं आज। चलो चलो, फिर भी देखते हैं। ओहो, अरे रस्सियाँ तो निकाल दो भाई। चलो चलो, ये जानवरों को उठाकर लेके चलते हैं। चलो Rikku chikku की मम्मी जल्दी आ जाओ पीछे से। हाँ हाँ भाई, अरे मुझे तो चक्कर ही आ गई थी, पता नहीं क्या हो जाता है। अरे बच्चों तुम तो सलामत हो ना, तुम्हें क्या हो गया? मुझे तो इन बच्चों पे ही डर है, ऐसे लगता है कि इन लोगों ने कुछ किया है तभी तो ऐसा हो रहा है। ये बच्चे इतना मुंह क्यों छुपा रहे हैं? आज अगर इन लोगों ने मुझे बताया तो ठीक है, नहीं तो ये झाड़ू से इनकी अच्छी पिटाई मैं करूंगी।
ओहो, चलो चलो भाई, हम तो निकल गए। इन जानवरों को किसने मारा है? हम तो अब ये जानवरों को हॉस्पिटल लेके जा रहे हैं। ओहो, चलो चलो जल्दी से। कितने बीमार जानवर जैसे थे, एक ही दिन में बीमार भी हो गए थे, खाना नहीं था इसलिए। और ऊपर से किसी ने तो इनको इतना मारा है कि इतना खून निकल गया है अभी। पता नहीं, इनको पता नहीं लगना चाहिए चिकू कि हम ही ने ही उन लोगों को मारा है, ठीक है ना? नहीं तो पता नहीं क्या हो जाएगा। ओहो, अगर इन लोगों को मालूम पड़ा ना मम्मी पापा को, ये लोग की तो खैर नहीं। ओहो सॉरी, हमारी खैर नहीं होगी। अरे हाँ हाँ, इसलिए किसी को बताना नहीं, ठीक है, छुपा के रखना। हमारा काम तो ख़त्म हो गया। वैसे भी ये जानवर आए नहीं आए जब से हम पर ध्यान ही नहीं दिया जा रहा था, इसलिए इनकी तो ओ पत्ता कट करके बड़ा ही मज़ा आ रहा है। चलो अभी घर का जो भी खाना पीना सामान दूध सब होगा वो हमारा ही होगा पहले की तरह ही। और दोस्तों आपको भी हमारा चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब करेगा इस बच्चों, बाय बाय।